भर्ती के अलग अलग स्रोतों के बारे में डिस्कस करेंगे। कितने स्रोत होते हैं भर्ती के? दो, आंतरिक और बाह्य। पहले आंतरिक स्रोतों के बारे में बात करेंगे, क्या है आंतरिक स्रोत, क्या उसके फ़ायदे हैं, क्या उसके नुकसान हैं, और फिर उसके बाद में बाह्य स्रोतों के बारे में बात करेंगे कि बाह्य स्रोत क्या होते हैं, उनके क्या फ़ायदे हैं और उनसे क्या नुकसान है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक ना एक क्वेश्चन हमें ज़रूर, चाहे केस स्टडी की फॉर्म में चाहे स्ट्रेट फॉरवर्ड हमें ज़रूर मिलता है। अब यहाँ पर क्या बताया गया है, आंतरिक, आंतरिक मतलब क्या होता है, संगठन के अंदर से, और बाह्य, बाह्य का मतलब संगठन के बाहर से। तो आंतरिक स्रोत क्या होते हैं, भर्ती के आंतरिक स्रोत क्या होते हैं? वे स्रोत जो संगठन के अंदर से ही जहाँ पर रिक्त पदों की पूर्ति के लिए प्रावधान किया जाता है, वह भर्ती के आंतरिक स्रोत कहलाते हैं। तो यानी कि अगर संगठन के अंदर से ही हम रिक्त पदों की पूर्ति कर रहे हैं तो हमारे आंतरिक स्रोत क्या क्या आते हैं आंतरिक स्रोत में? नंबर वन, स्थानांतरण। स्थानांतरण का मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर अगर कर्मचारी को भेजा। अगर हमारे दो विभाग हैं, दो डिपार्टमेंट्स हैं या दो जोन्स में हमारे ऑफिसेज हैं, एक हमारा नॉर्थ जोन में है, एक हमारा साउथ जोन में है, या फिर जैसे हमने कहा एक दिल्ली में हमारा ऑफिस है, एक मुंबई में हमारा ऑफिस है। यदि दिल्ली में हमारे कर्मचारियों की संख्या ज़्यादा है तो हम वहाँ से मुंबई में उन कर्मचारियों को भेज सकते हैं जहाँ पर कि उनकी आवश्यकता है। तो इसको बोलेंगे स्थानांतरण। स्थानांतरण में क्या होता है, ना तो कर्मचारी के काम में कोई खास परिवर्तन आता है, ना ही कर्मचारी के वेतन में कोई खास परिवर्तन आता है, और उसके अधिकार उत्तरदायित्व में भी कोई खास परिवर्तन नहीं आता। जो उसको यहाँ मिल रहा था, जो उसको काम यहाँ करना पड़ रहा था, वही काम वो दूसरी जगह पर जाकर करता है। दूसरा है पदोन्नति, पद की उन्नति, यानी कि उसको संगठन में परिचालन स्तर से उठाकर मध्य स्तर पर ले आना या मध्य स्तर से उठाकर उच्च स्तर पर ले जाना। अब पदोन्नति में क्या होगा, कर्मचारी के कार्य की प्रकृति भी बदल जाएगी। क्या काम वो यहाँ पर परिचालन स्तर पर क्या काम कर रहा था वो बदल जाएगा जो मध्य स्तर पर जो काम करेगा। तो दोनों काम के स्तर में डिफरेंस होगा, वेतन में डिफरेंस होगा, अधिकार उत्तरदायित्व में डिफरेंस होगा, अंतर होगा। तो स्थानांतरण में काम में कोई अंतर नहीं होता, वेतन में कोई अंतर नहीं होता, अधिकार उत्तरदायित्व में कोई अंतर नहीं होता। लेकिन पदोन्नति में काम में, वेतन में, अधिकार उत्तरदायित्व में अंतर पड़ जाता है, चेंज हो जाता है। फिर तीसरी चीज़ है पदोन्नति। पदोन्नति का मतलब है ऊपर से उच्च स्तर से मध्य स्तर पर ले आना उस कर्मचारी को, मध्य स्तर से परिचालन स्तर पर ले आना उस कर्मचारी को, इसको कि डिमोशन कहा जाता है। इसे प्रमोशन कहते हैं, इसे डिमोशन कहते हैं। लेकिन संगठन में आमतौर पर पदोन्नति नाम की कोई चीज़ ज़्यादा हम इस्तेमाल नहीं करते हैं, क्योंकि ये कर्मचारी के लिए डीमोटिवेटर का काम करती है। उसको बुरा लगेगा अगर किसी भी कर्मचारी के साथ ऐसा किया जाएगा। तो इसलिए कभी भी पनिशमेंट का इस तरीके को इस्तेमाल करने से बचा जाता है। देन एक नया तरीका है जिसका बहुत बार इस्तेमाल किया जाता है, वो है अस्थायी अलगाव, जिसको इंग्लिश में हम ले ऑफ भी कहते हैं। जैसे आजकल के युग में अभी कोरोना काल चल रहा है, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनका उत्पादन कंपनी बिल्कुल नहीं कर पा रही है, बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जो बिल्कुल नहीं बिक रहे हैं। मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि कौन-कौन से प्रोडक्ट्स हैं जिनकी प्रोडक्शन बिल्कुल कम हो गई है, या फिर कौन-कौन से प्रोडक्ट्स हैं या कौन-कौन सी सेवाएँ हैं, सर्विसेज हैं जिनकी रिक्वायरमेंट एकदम से बढ़ गई है। तो अगर किसी चीज़ की रिक्वायरमेंट एकदम से बढ़ गई है तो ऐसे में बहुत ज़्यादा कर्मचारियों की आवश्यकता है, और कुछ हैं जिनकी रिक्वायरमेंट बिल्कुल घट गई है तो उन कर्मचारियों को कंपनी मना कर देती है टेम्परेरीली कि भाई अभी हमारे पास आपके लिए कोई काम नहीं है, तो प्लीज़ अभी आप घर पर बैठें, जब भी हमारे पास काम होगा हम दोबारा से आपको बुला लेंगे। तो अगर काम कम हो गया है, उत्पादन का स्तर कम हो गया है, तो कर्मचारियों को निकाल दिया जाता है, ले ऑफ। और जब भी ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि हमने कहा कुछ चीज़ें हैं जिनके उत्पादन का स्तर एकदम से बढ़ाना पड़ रहा है कंपनीज़ को, तो फिर उन कर्मचारियों को दोबारा से वापस बुलाया जा सकता है। इनको भी कंपनी के आंतरिक स्रोतों में गिना जाता है, लेकिन मुख्य रूप से हमारा फोकस हमेशा आंतरिक स्रोतों में इन दो पर रहता है। कौन-कौन से? स्थानांतरण एक जगह से दूसरी जगह, और पदोन्नति एक स्तर से दूसरे स्तर पे ऊपर की ओर जब उनका बढ़ाव होता है। तो अब देखते हैं आंतरिक स्रोतों से क्या फ़ायदे हैं। हेडिंग डाल सकते हैं भर्ती के आंतरिक स्रोतों के लाभ। Now what are the benefits of internal sources of recruitment. सबसे पहला फ़ायदा, ये सस्ती प्रक्रिया होती है, सबसे सस्ता, सबसे आसान। क्या करना है, संगठन के अंदर से ही हमें कर्मचारियों को एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना है, तो अन्य स्रोतों की तुलना में भर्ती के आंतरिक स्रोत जो होते हैं वो सस्ते पड़ते हैं। नंबर टू, शांति का वातावरण बना रहता है। कैसे शांति का वातावरण बना रहता है? अगर हम संगठन के अंदर से ही कर्मचारियों को पदोन्नति के अवसर दे रहे हैं तो उन्हें लगता है कि हाँ ठीक है, क्योंकि हम अच्छा काम कर रहे हैं इसलिए हमें बदले में कुछ मिल भी रहा है। तो कर्मचारी जो होते हैं वो संतुष्ट भी होते हैं, निष्ठावान भी होते हैं और अच्छा काम करने के लिए अभिप्रेरित भी होते हैं, मोटिवेट होते हैं। तीसरा, भर्ती के आंतरिक स्रोत का तीसरा फायदा, अधिक विश्वसनीय। भर्ती के आंतरिक स्रोत जो हैं बाह्य स्रोतों की तुलना में ज़्यादा विश्वसनीय माने जाते हैं। क्यों विश्वसनीय मतलब विश्वास करने योग्य है। क्यों उन्हें विश्वसनीय माना जाता है? क्योंकि वो कर्मचारी पहले से ही संगठन में काम कर रहे हैं और संगठन जो है वो कर्मचारियों को बहुत अच्छे से जानता है और कर्मचारी भी संगठन को बहुत अच्छे से जानता है, तो उसको ईजिली अडेप्ट कर पाता है, वो आसानी से अपने आप को संगठन में ढाल पाता है। इसी से चौथा पॉइंट बना है सरल अनुस्थापन। क्योंकि हमने क्या कहा यहाँ पर, क्योंकि संस्था कर्मचारी को अच्छे से जानती है इसलिए विश्वसनीय। सरल अनुस्थापन हमने पढ़ा था, अनुस्थापन अभी पिछली वीडियो में क्या होता है अनुस्थापन, उसको उसके पद पर स्थापित करना, उसके अधिकारों और उत्तरदायित्व से परिचित कराना। तो क्योंकि कर्मचारी संस्था को पहले से ही जानता है इसलिए उसको संगठन में स्थापित करने में ज़्यादा कठिनाई नहीं आती है। कितने फ़ायदे पड़े हमने भर्ती के आंतरिक स्रोत के?
चार, दो और पढ़ते हैं। अतिरिक्त कार्य शक्ति का स्थानांतरण। स्थानांतरण कैसे? जैसे हमने कहा कि हम अपने दिल्ली के ऑफिस से मुंबई के ऑफिस में कर्मचारियों को शिफ्ट कर देंगे यदि दिल्ली में उनकी आवश्यकता नहीं है और मुंबई में उन कर्मचारियों की आवश्यकता है, तो जो जो हमारे एक्स्ट्रा मैन फोर्स है, मैन पावर है, हम उसको एक जगह से दूसरी जगह भेज सकते हैं बड़ी आसानी से और अब संसाधनों का कुशलतम उपयोग किया जा सकता है। छठा पॉइंट, कम प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है। जैसे कि पहले भी बताया, सरल अनुस्थापन होता है, अधिक विश्वसनीय होता है। क्यों? क्योंकि संस्था कर्मचारी को अच्छे से जानती है और कर्मचारी ही संगठन को अच्छे से जानता है, संस्था के कार्य वातावरण से परिचित है, इसलिए उसको बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग देने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो भर्ती के आंतरिक स्रोतों के छः फायदे। कितने फायदे? छः। कौन-कौन से? सस्ता, शांति का वातावरण, ज़्यादा विश्वसनीय, सरल अनुस्थापन, अतिरिक्त कार्य शक्ति का स्थानांतरण और सरल प्रशिक्षण। ठीक है, याद रहेगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। वीडियो को पॉज करके देखो आपको कितने पॉइंट्स याद आए हैं। भर्ती के आंतरिक स्रोतों के दोष रिवाइज करते हैं जल्दी से। हेडिंग डाल सकते हैं आंतरिक स्रोतों के दोष या उनकी कमियां। अब देखिए, संगठन के अंदर से ही हम लोगों को नियुक्त करे चले जा रहे हैं, तो हम देख ही नहीं रहे बाहर की दुनिया में क्या चल रहा है। ऐसा करने से क्या प्रॉब्लम आएगी? नई प्रतिभाओं को कोई अवसर नहीं मिलेगा। बहुत नया टैलेंट मार्केट में मौजूद है जिसका इस्तेमाल संगठन को आगे बढ़ाने के लिए किया जा सकता है। और अगर हम संगठन के अंदर से ही अपने रिक्त पदों की पूर्ति करते चले जाएंगे तो जो नए लोग हैं उनको हम कोई भी अवसर नहीं दे पाएंगे। सेकंड पॉइंट, अकर्मण्य कर्मचारी। अकर्मण्य कर्मचारी क्यों? अरे मुझे तो मालूम है कि मेरा तो प्रवर्तन हो जाएगा, मेरा प्रमोशन हो जाएगा और मुझे ज़्यादा कुछ सोचने समझने की ज़रूरत नहीं है। तो कर्मचारी क्या करते हैं, टाइम बाउंड, जहाँ पर समय के साथ में प्रमोशन हो जाता है वहाँ पर कर्मचारियों का काम करने में कोई इंटरेस्ट ही नहीं रहता। अधिकतर सरकारी विभागों में ऐसा होता है, जब कर्मचारी को मालूम है कि वो कैसा भी काम करेगा लेकिन कुछ समय के बाद में उसका प्रमोशन हो ही जाना है, तो वो बहुत ही अकर्मण्य हो जाता है। अकर्मण्य मतलब काम करने की इच्छा ही नहीं रहती उसकी। तीसरा, नई संस्था के लिए अनुपयुक्त। क्यों भाई? क्योंकि पदोन्नति कैसे कर दोगे आप? हर पद पे पहले तो व्यक्ति को नियुक्त करोगे ना, तभी तो आप पदोन्नति कर सकते हैं। तो अगर कोई न्यू ऑर्गेनाइजेशन है तो वो पहली बार में आंतरिक स्रोत का प्रयोग नहीं कर सकती है। उसको सबसे पहले बार जब पोस्ट फिल करनी है तो उसे बाहर से ही लोगों को बुलाना पड़ेगा। ठीक है। और चौथा, उत्पादनशीलता में कमी। कैसे उत्पादनशीलता में कमी आई? अगर हम बार-बार कर्मचारी को ट्रांसफ़र करते रहेंगे, आज हमने उसको दिल्ली से मुंबई भेजा, फिर हमें लगता है चेन्नई में ज़्यादा लोगों की आवश्यकता है, फिर हमने उसे मुंबई से उठाया चेन्नई भेज दिया, फिर हमने चेन्नई से उठाया उसे कन्याकुमारी भेज दिया, तो हम क्या कर रहे हैं, उस कर्मचारी को केवल एक जगह से दूसरी जगह भेजे चले जा रहे हैं। ऐसे में वो अपना काम सीख ही नहीं पा रहा या काम पे फोकस ही नहीं कर पा रहा जो उसे करना चाहिए। तो आंतरिक भर्ती में क्या-क्या कमियां हैं? पहली बात, नई संस्था के लिए बिल्कुल उपयुक्त नहीं है। दूसरा, नई प्रतिभाओं को कोई अवसर नहीं मिलते। तीसरा, क्योंकि जहाँ पर समयबद्ध पदोन्नति होती है वहाँ पर कर्मचारी अकर्मण्य हो जाते हैं।
और उत्पादनशीलता में कमी आती है। स्पेशली कब कमी आती है? अगर बार बार ट्रांसफ़र होता है कर्मचारी का तो। ठीक है, तो हमने क्या क्या रिवाइज कर लिया? नियुक्तिकरण का अर्थ, नियुक्तिकरण का महत्व, नियुक्तिकरण प्रक्रिया, भर्ती प्रक्रिया, भर्ती के आंतरिक स्रोत, उनके लाभ और उनके दोष। ये सारी VIDEOS के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक शेयर कर दिए हैं, वहाँ से चेक कर सकते हैं। अभी नेक्स्ट वीडियो में भर्ती के बाह्य स्रोतों के बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you.